एक्सिडेंट ये इतना खतरनाक शब्द है कि इसे सुनते ही अच्छे अच्छों के होश उर जाते हैं। भगवान ना करे कभी किसी के साथ ऐसा कोई हादसा हो, लेकिन कई बार सोते समय हम कुछ ऐसे ही खतरनाक सपने देख लेते हैं, जिससे हम दर जाते हैं। सपने में एक्सिडेंट देखने का क्या मतलब होता है? क्या ये सपना शुब होता है या फिर अशुब होता है, ये आज हम जानने की कोशिश करेंगे। स्वपन शास्त्र में सपनों के सही अर्थ के बारे में बताया गया है। नमस्कार दोस्तों, धर्मवानी यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आप भी हमारे चैनल पे नए हैं, तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो आईए जानते हैं कि किस तरह के सपने से आपको क्या अर्थ निकालना चाहिए। अगर आप सपने में किसी ट्रेन का एक्सिडेंट देखते हैं, तो इसका मतलब होता है कि आपको भारी आर्थिक नुकसान होने वाला है। आपकी इंकम के फ्लो में जटका लगने वाला है। आपने अगर किसी को उधार दिया है, तो आप भूल जाएं कि वो कभी वापस आएगा। इस सपने को व्यापार में घाटा होने का संकेत भी माना जाता है। कभी सपने में अगर आपको बाइक से एक्सीडेंट होता नजर आए, तो समझ लें कि आप किसी लड़ाई जगडे में फंसने वाले हैं। ये सपना आपको सतर्क रहने के संकेत देता है, क्योंकि इस वजह से आपको जेल या जेल जैसे योग बनने के संकेत मिलते हैं। केत देता है सपने में कार एक्सीडेंट देखना। अगर आप ऐसा सपना देख रहे हैं, तो आप किस दिन इस तरह का सपना देख रहे हैं, आप उस हिसाब से उपाय कर इस सपने के बुरे प्रभावों से बच सकते हैं। अगर ऐसा सपना आए, तो आप डॉक्टर से अपने अच्छे से चेकप करवाएं और अपनी सिहत का अच्छे से ध्यान रखें। सपने में आप अगर किसी दूसरे का एक्सिडेंट देख रहे हैं, तो ये बेहत अशुब है। आप कोई नया कामना शुरू करें। स्वपन शास्त्र में बताया गया है कि आप अगर इस तरह के सपने देखते हैं, तो आपको आगे काम में दिक्कते आती हैं। जूठे इलजाम लगने का खत्रा रहता है और तनाव बढ़ता है। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद करते हैं, हमारा द्वारा दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। विडियो पसंद आई हो तो विडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हाँ विडियो को अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।